अलो एवर्यवन, वेलकम टो गोली से सफुल किचन आज मैं आपको पास्ता विद वायट सॉस से खा रही हों जो बच्चे बहुत शौक से खाते हैं कि अलिकली की विए लगोने चैपते में लेकिन अगर पास्ता बनाम तो बनाते हैं तो बना this waspod पनि उसलियू नहीं रहता आप समयタ मतक्पस का औरॉ पहें जालते हैं जैदि Gibson और ई scheint ऑन वह से तो कि फीस आप सकेसे चैज कर सकते हैं तो बॉर्ट नाम पित हैं आप देख सकते हैं इंग्रीडियंट्स यह मैंने पास्ता लिया है यह भी दिफिरेंट शेप्स में आता है यह चूज एनी शेप यह पास्ता मैंने हाफ पकेट लिया है यह देखिए मैंने वाइट सॉस अलरडी बना के रखी हुई है जो टू स्मॉल बाउल के करीब है वन स् केप्सिकम मैंने बारिक कर लिया है वन केरिट को बारिक कर लिया है लैसुन की शिक्स तू सेवन को बारिक काट लिया है और यह ग्रेट चीज है करीब टू टेबल स्पून ओल है वाइए स्टार्ट करते हैं यह मैंने पहले से ही वाटर बॉयल करना शुरू कर दिया है आप आप देख सकते हैं अच्छे से एक उबाल आने के बाद हम इसमें यह जो पास्ता है यह डाल देंगे पानी इतना लेना है कि वह अच्छे से उबल जाए काफी खुला पानी लेना है हमें इसमें कोई measurement की जुर्ण नहीं है यह देखें साथ में चिपके नहीं उसके लिए हम इ हमें इसमें सॉल डालूंगी और इसको सॉफ्ट होने तक में इसको बॉल करोंगी आप देख सकते हैं जब तक ही सॉफ्ट नहीं हो जाए हम इसको चेक करेंगे तब तक हम इसको बॉल करेंगे जब तक पास्ता बॉल होता है मैं आपको इसको दूसरे पैन में बताती हूं बटर डालके कैसे इसको वेजटेबल्स को फ्राइ करना है यह देखे वन अद हाफ टी स्पून बटर ले लिया है लो फिलिम पर बटर को रखना है ताकि वो जले ना और इसी में साफास में इसमें तुक्ता बटर दूँगे इसको भी हमें बहुत नहीं दूनना है हल्का साधी करना है इसी के साफ में प्याज दूँगे प्याज को भी इतना हमें दूनना है कि उसके स्लाइस ऐसे अलग-अलग हो जाए आप देश सकते हैं ये देखिए कि आज के से श्राइज से लग लग होए हैं अब में इसमें ये हलका सा पींक होना है बसके हलका सा साटे करना है वेजटेबल्स दालेंगे पास्ता में डालाय थोड़ा वेजडेबल समें न की बीड़ेंगे झील और अच्प्सके रिटी अचियं और फेलेंगों मेंज्ट न स्वकुने मिच गुफका देखिवाल्ण आप देखिए थीघनू डालाये उच्पास्ति है मिक्स करेंगे, वेजटेबल हमें क्रंची रखनी है, बहुत जारा इसको भूनना नहीं है, यह देखिए, वेजटेबल सौते हो गई है, यह मैं कॉन डाल रही हूं, जो अलड़ी बॉयल किया हुआ है, कलर एड करने के लिए आप इसमें यलो बैल पेपर भी डाल सकते हैं, मै आप देख सकते हैं, पास्ता अच्छे से बॉयल हो गया है, अच्छे से गल गया है, इस टाइब से आपको लेना है, मैंने स्ट्रेइंग कर लिया है इसका वाटर निकाल के, और अब मैं इसको सीधा पैन में डाल देए हूं, यह देखिए, कितना सुंदर लग रहा है, पास्ता हम गार्निशिंग के लिए रखेंगे, लो फ्लेम पे हमें इसको जल्दी-जल्दी मिक्स करना है, यह देखिए, यह देखिए, सारे पास्ता अच्छे से कोट हो गया है, आप देख सकते हैं, लो फ्लेम पे हम इनको मिक्स कर रहे हैं, और यह क्रीमी है, आप देखि वाइट सॉस की रेसिपी मैं आपको अपनी पहली उसमें वीडियो में दिखा चुकी हूं आप उससे ले सकते हैं यह करीब मैंने टू स्मॉल बाउन यूज किया है वो आप अपने उपर आपके उपर है आपकी चॉइस के साब से यूज कर सकते हैं हमारा यह पास्ता बनकर त अगर आपको पसंद आये मेरी रेसिपी तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू वेरी मच्छ फो वाचिंग